तो इस वीडियो की काफी ज़ादा डिवान थी कि भाई, सूपर नेचर सीरीज का नेश्ट पार्ट लेकर आईए, तो लिजी हम अगला पार्ट लेकर आचुके हैं, और आज हम आपको इस वीडियो में टॉप टेन बेस्ट्र सूपर नेचर टीबी सोस के बारे में बताएंग नजर आया थे, सो के टोटल एपसोड थे, 114 बाद कर इस सो की स्टोरी लाइन के बारे में, तो यह सो बरेली के प्रिष्ट भूमी परधारित है, जहां पर रानी नाम की एक खुबसूरत लड़की दिखाये जाती है, लेकिन वात्सों में वो एक पिसाचनी होती है, और उस इस सो के सभी एपसोड अभी आप वो टैप पर आसानी से देख सकते हैं, वही हमारे लिस्ट में दूसरा सो है फिर लोटाई नागिन, जो की दंगल टीबी का सो था, एडिस सो में निकिता सर्मा, जतिन वर्दवाज, अभिमनी चोधरी, अंकीता रोड़ा जैसे दिग्गस इस सो के टोटल एपसोड 100 थे, बात कर इस सो की स्टोरी लाइन के बारे में, तो इस सो में आपको नाग नागिन की कहानी देखने को मिलेगी, अब इस स्टोरी यही है कि नागिन के नाग को कुछ लोग मार देते हैं लालच में, अब यहाँ पर किस चीज का लालच होगा, यह बात तो आप सभी को अच्छी तरह से पता होगी, बिकॉज नागों के पास नागमडी होती है, यह बात तो हम सभी को भी पता है, तो जी हाँ, वही नागमडी कुछ लोग हांसिल करना चाते थे, इस शक्कर में नागिन के नागरजुन को वो लोग मार देते हैं, अब क्या वो नागिन अपने नागरजुन को फिर से पापाएगी, क्या वो अपने नागरजुन के कातिलू का बदला ले पाएगी, यह सब जानने के लिए आपको यह सो देखना पड़ेगा, इस सो के सभी एपसोर्स अभी आप वूट एप पर आसानी से देख सकते हैं, या फि कि सिवाच, रहना मन होतरा, गरिमा राथोर, उनी के साथ और भी कई सारे दिगज कला का नजर आये थे, कमाल की बात यह है कि सो को लोगों ने इतना जादा पसंद किया था, कि सो के दो सीजन बन गए, एंडिस सो ने टोटल 361 एपसोर्ट कम्प्लेट किये, जो की बहुत अ पुनर मिलन के लिए 500 से भी अधिक वरसों से वेट कर रही है, अब क्या वो इस मनमोहिनी का सामना कर पाएंगे या फिन नहीं, ये सब जानने के लिए आपको ये सो देखना पड़ेगा, एंडिस सो के सभी एपसोर्ट अभी आप Z5 एप पर आसानी से देख सकते हैं, मैं अ समारे लिष्ट में अगला सो है राज महल डाकनी का रहसे, जो की सेमारू उमंग का सो है, एंडिस सो में रिदमतिवारी, हिमानसु सोनी नहार सुरा, पत्राली चटोपध्या जैसे दिगज कला का नजर आए हैं, बात कर इस सो की स्टोरी लाइन के बारे में, तो इस सो में आप देखेंगे कि राजा और एक रानी अपना खुसाहल जीवन व्यतीत करे होते हैं, लेकिन उनका खुसाहल जीवन तब अस्तिव्यस्त हो जाता है, जब एक दुस्ट डाकनी अमर होने की चाह में, उनके राज पर एक बुरी चाया डालती है, अभाई ऐसा उस डाकनी को क चाहिए जिसे वो अमर हो जाएगी, एंड क्या सच में डाकनी अमर हो जाएगी, या फिर उसे कोई रोकेगा, ये सब जानने के लिए आपको ये सो देखना पड़ेगा, एंड इस सो के सभी एपसोर्स अभी आपसे मारू मी एप पर आसानी से देख सकते हैं, वहीं हमारे ल जो एक गुप्त और समाबेसी प्रजाती के कुछ अंतिम सदेस्यों में से बचे हैं, वेल इस सो में और भी बहुत कुछ देखने लायक है, एंड वो आपको तब पता चलेगा जब आप इस सो को देखेंगे, एंड इस सो के सभी एपसोर्स अभी आप वूट एप पर आसान इस से देख सकते हैं, हमारी लिस्ट में जो अगला सो आता है, उस सो की जितनी तारीफ करें, उतना कम है, विकॉज वो सो मुझे बहुत जादा पसंद आया था, एंड आम स्योर की आपको भी वो सो बहुत जादा पसंद आएगा, अगर आप इस से देखेंगे तब, जी हम आदें कि ये सो प्रेजेंट टाइम में चल भी रहा है, जब मैं इस वीडियो को बना रहा हूं तो, बाकि एन फ्यूचर का पता नहीं, लेकिन इस वक्त लोग इस सो को बहुत जादा पसंद कर रहे हैं, दोस्तो मैंने इस सो को देखा एंड मुझे ये सो बहुत जादा पस बात कर इस सो की स्टोरी लाइन के बारे में, तो यार इस सो की स्टोरी लाइन बहुत जादा अच्छी है, इस सो में एक परी और राच्छस की जादूई प्रेम कहानी देखने को मिलेगी, जो अपनी जादूई विरासत से अंजान है, अपनी वास्तिविक पहचान और अप आपको तब पता चलेगा जब आप इस सो को देखेंगे दोस्तो मैं आपको इस स्टोरी डिटेल में नहीं बता रहा हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आपका जो मज़ा है वो खराब हो तो आप इस सो को देखिए एंड आपको ये सो बहुत जादा पसंद आएगा एंड इस सो के हर एपसोर्ड की रणिंग टाइम 40-45 मिनट की है जो आपको बहुत जादा इंटेटेंड करेगी एंड इस सो के सब इपसोर्ड अभी आप वूट एप पर आसानी से देख सकते हैं वह हमारी लिष्ट में जो अगला सो आता है उसका नाम है ब्रम राच्छस जो की जी टीबी का सो है एंड इस सो में अहम सर्मा क्रिश्टल डी सूजा उनी के साथ और भी कई सारे दिगज कलाकार नजर आए हैं वैसे इस सो के अब तक दो सीजन आचुके हैं और दोनों सीजन में अलग-अलग स्टार कास्ट नजर आए हैं और इस सो के जो टोटल एपसोर्ड थे वो थे 94 और हर एक एपसोर्ड की रैनिंग टाइम 40 से 45 मिनट की है जो आपको बहुत जादा एंटिटेंड करने वाले हैं वहिएंगल बात कर इस सो की स्टोर्ड लाइन के बारे में तो इस सो में आप देखेंगे एक कमल पूरा नाम की जगा पर एक ब्रम राच्छस रहता है और वो ब्रम राच्छस हर एक दुलहन को मार देता है मतलब कि कही साधी हो रही होती है तो वहां पहुँच जाता है पर नाग ब्रह्म राच्छास का सामना कर पाएंगी और आखी ब्रह्म राच्छास दुलन को क्यों मारता है ये सब जानने के लिए आपको सो देखना पड़ेगा एंडी सो के सबी एपसोर्ट्स अभी आप Z5 एप पर आसानी से देख सकते हैं मैं भी चेक कर लेना क्या पता इ पर आजने टाइम में चल भी रहा है जम मैं इस वीडियो को बना रहा हूं इन फ्यूचर का पता नहीं कि इन फ्यूचर ये सो चलेगा या फिन नहीं लेकिन अभी सो चल रहा है और लोग इस सो को बहुत जादा पसंद कर रहे हैं वहें कर बात कर इस सो की स्टोरी लाइन के नहीं है फिर लोटाइन आगिन में नागमडी को इनसान हासिल करना चाते थे लेकिन इसकी की दास्तान नागमडी में नागमडी को एक चुडएल हासिल करना चाती है अब क्या चुडएल उस नागमडी को पा जाएगी या फिन नहीं ये सब जानने के लिए आपको ये सो द बात कर इस्तो की स्टोरी लाइन के बारे में तो इस्तो में आप एक इसा नाम की लड़की को देखेंगे जो इच्छा धारी भेडियों के बीच फस जाती है एक का नाम होता है अर्मान और दूसरे का नाम होता है वीर दूस्तों वीर और अर्मान दोनों भाई होते हैं और ये दोनों एक ही बंदी को चाते हैं यानि की ईसा को ईसा जो इन में से एक के लिए चाहत बनेगी और दूसरे के लिए आफ़त बनेगी अब भाई एक बंदी दो बंदे तो दुसमनी तो यहाँ पर सुरू होगी ही एक बात में कहूं तो यह एक लब स्टोरी सो है जो रहास्यों से भरा पड़ा है और वो कैसे रहा से हैं कौन से रहा से हैं यह सब जानने के लिए आपको यह सो देखना पड़ेगा अगर आप लब स्टोरी टाइप के सोज देखना पसंद करते हैं तो यह सो आप ज़रूर देखें आपको यह सो ज़रूर पसंद आएगा अगर इस सो के सभी एपसोर्ट अभी आप वो टैप पर आसानी से देख सकते हैं हमारी लिष्ट में जो आखरी सो आता है उस सो का नाम है लालिस्क जो की एन टीवी का सो था दोस्तों इस सो के स्टार कास्ट के बारे में क्या ही बात करें विकॉज हर एक एपसोर्ट में नई स्टार कास्ट नजर आई है हर एक एपसोड की कहानी नहीं है वह एकर बात कर इस सो के टोटल एपसोड की तो दोस्तो इस सो ने टोटल 233 एपसोड कम्प्लीट किये है और हर एक एपसोड की रेनिंग टाइम 40-45 मिनट की है जो आपको बहुत जादा एंटिटेंड करेंगे एपसोड अभी आप Z5 App पर आसानी से देख सकते हैं या फिर YouTube पर भी देख सकते हैं दोस्तो इस सो के कुछ एपसोड बहुत जादा खतरनाग हैं जो आपको बहुत जादा पसंद आएंगे वेल दोस्तो इन में से अभी आप की सोड को देखने वाले हैं अगे बाकी भी आपको बदोस्तो अब बाकी पताइगे और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सकाइब ज़रू करना इसानल की बीडियो आगे भी देखने के लिए क्यूकि हम आपके लिए इस तरह की इंटरस्टिंग वीडियो लेकर आते रहते हैं तो सब्सक्राइब जरू कर देना बाकी मिलते हैं किसी और इंट्रस्टिक वीडियो के साथ तिल दिन बाएं टेक कियर